नमस्कार, apkaakhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। कुछ भी हो, आदमी की जो मूल फ़ितरत है वो जल्दी बदलती नहीं है, वो चाहे जीवन का कोई भी क्षेत्र हो, और राजनीति में तो बिल्कुल नहीं बदलती। सबसे ताज़ा और सबसे बड़ा उदाहरण इस समय अगर कहें भारतीय राजनीति में तो इसका है ajit pawar. एनसीपी पार्टी उनके पास है, चाचा को धोखा दिया, पार्टी तोड़ ली और पार्टी पर कब्जा कर लिया और पाला बदलकर आ गए भारतीय जनता पार्टी के साथ, यानी महायुति जो बनी भारतीय जनता पार्टी, एकनाथ शिंदे शिवसेना और एनसीपी की ajit pawar की, उसकी महायुति बनी और सरकार में डिप्टी सीएम बन गए। हालांकि वो डिप्टी सीएम वहाँ भी थे, लेकिन शिंदे के जाने के बाद वो सरकार तो बची नहीं थी, तो अब बिना मंत्री पद के, बिना सरकार के ajit pawar कैसे रहे? तो ajit pawar को हर समय सत्ता चाहिए और ये सत्ता उन्होंने लोकसभा चुनाव के नतीजों ने साबित किया कि वो सत्ता भोग रहे थे अपने चाचा के क-, की कमाई पर, यानी राजनीतिक कमाई की बात कर रहा हूँ। दूसरी कमाई की बात में जाएंगे तो फिर बड़ी लंबी बात हो जाएगी और फिर कहीं पहुंचना भी मुश्किल हो जाएगा। तो राजनीतिक कमाई जो sharad pawar की थी उसको भोग रहे थे ajit pawar, और माहौल ऐसा बना हुआ था कि पार्टी के संगठन को अगर कोई चला रहा है तो ajit pawar चला रहे हैं। ajit pawar की ताकत बहुत बड़ी है। इसी चक्कर में उनके साथ चालीस एमएलए आ गए sharad pawar को धोखा देकर। जिन sharad pawar ने उन सभी लोगों को, ज़्यादातर उस जो एमएलए आए ajit pawar के साथ, उनको sharad pawar ने बनाया, चुनाव जिताया, सत्ता में मंत्री बनाया, लेकिन वो ajit pawar को छोड़कर आ गए क्योंकि उनको लगा कि ajit pawar के साथ जो सत्ता मिलने जा रही है वो ज़्यादा लंबे समय तक रहेगी। और sharad pawar के साथ जो सत्ता थी उस वो पहले भी अनिश्चित थी और आगे भी उसका भविष्य अनिश्चितता भरा है। लेकिन ajit pawar ने पार्टी तोड़ दी, केवल इतना नहीं किया। ajit pawar ने लोकसभा चुनाव में अपनी चचेरी बहन सुप्रिया सुले के खिलाफ अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार को चुनाव मैदान में उतारा। तब उनको याद नहीं आया कि परिवार टूट रहा है। उस समय बड़ी अपील की गई थी sharad pawar के परिवार की ओर से कि परिवार का झगड़ा जो है इस तरह से राजनीति में नहीं आना चाहिए। लेकिन ajit pawar का दिमाग साथ में आसमान पर था। उनको लग रहा था कि एनसीपी जो कुछ है उनकी वजह से है, और बारामती में, बारामती के तो वो बादशाह हैं, वो भूल गए कि sharad pawar अब भी जीवित है। तो मुझे ये जो घटना हुई है आज, किस घटना की वजह से बनाने जा रहा हूँ, इस, इसकी वजह से नहीं जो अभी तक बताया, जो नई घटना हुई है वो भी आपको पता होगी, और वो ये है nawabmalik को लेकर।
nawab Malik के संबंध दाऊद इब्राहिम, टाइगर मेमन और उसके अलावा छोटा शकील जो दाऊद इब्राहिम के साथी हैं, उनसे जुड़े हुए मनी लॉन्ड्रिंग केस में ये भी आरोपी थे। कई महीने जेल में रहे। तब भारतीय जनता पार्टी तब से इनका विरोध कर रही है। देवेंद्र फडणवीस ने एक नहीं कई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दाऊद से नवाब मलिक के संबंधों के बारे में बोला, आरोप लगाए। जब एनसीपी टूटी तो नवाब मलिक ajit pawar के साथ आ गए। उनको भी लगा कि सत्ता यहाँ ज़्यादा लंबे समय तक रहेगी। तब उनको जो है sharad pawar की याद नहीं आई, sharad pawar की जिन्होंने उनको खड़ा किया, बनाया। आपको बता दें, ये जो अबू आज़मी हैं, समाजवादी पार्टी के महाराष्ट्र के अध्यक्ष हैं, मानखुर्द से चुनाव लड़ रहे हैं और वहीं से एनसीपी ajit pawar ने नवाब मलिक को टिकट दिया है। अबू आसिम आज़मी जो है वो राजनीति में नवाब मलिक से सीनियर है, उनसे पहले विधायक बन गए थे। एक कसक तो अबू आसिम आज़मी की यह है कि मुझसे पीछे थे और आगे निकल गए, मंत्री बन गए, कैबिनेट मिनिस्टर बन गए, बड़े ताकतवर मंत्री बन गए, महाराष्ट्र की राजनीति में बड़ा दखल हो गया और ये सब sharad pawar के कारण मिला। तो ये जो लड़ाई है केवल दो पार्टियों की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई जो है ये दो व्यक्तियों की, दो व्यक्तित्वों की, दो व्यक्तियों के अहंकार की भी लड़ाई है, दो व्यक्तियों के मुस्लिम वोटों पर वर्चस्व की भी लड़ाई है। लेकिन ये वीडियो इसके लिए नहीं बना रहा हूँ, वो लड़ाई अपनी जगह पर है। बात है ajit pawar की। ajit pawar से बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा था भारतीय जनता पार्टी ने कि वो नवाब मलिक को किसी भी हालत में स्वीकार नहीं करेगी। तो नवाब मलिक को सरकार में मंत्री नहीं बनाया गया। दूसरी बात, भाजपा ने यह भी स्पष्ट कर दी थी कि ajit pawar उनको टिकट नहीं देंगे। अगर गठबंधन में हैं तब भी अपनी पार्टी से भी नवाब मलिक को टिकट नहीं देंगे। ajit pawar इसके लिए तैयार हो गए और ajit pawar ने उसके बदले में कहा कि ठीक है, नवाब मलिक को नहीं दे रहे, लेकिन नवाब मलिक की सज़ा उनकी बेटी को क्यों दे? तो sanamalik को जो है, उनकी जो शक्ति नगर की सीट है, विधानसभा सीट, जहां से सिटिंग एमएलए थे नवाब मलिक, वो सीट उनकी बेटी को दे दिया गया। bjp ने समझौता कर लिया। ये bjp के मेरी नज़र में पहली गलती है। देखिए, ये खेल जो है इस तरह के तत्व खेलते रहते हैं, इमोशन पर खेलते हैं, कभी स्ट्रेटजी पे खेलते हैं, कभी किसी और बहाने से। और इस ट्रैप में bjp जानते बूझते फंस गई, मतलब खुली आंखों से जाकर गड्ढे में गिर गई। तो बेटी को टिकट दे दिया, अब वो महायुति की कैंडिडेट हो गई, उसके लिए कैंपेन करेंगे bjp के लोग।
उस बेटी ने कभी अपने पिता से अपने को अलग किया हो, ऐसा कोई बयान दिया हो? आप में से किसी को याद है? जब उसने अपने को अपने पिता से और उनके कुकर्मों से अलग नहीं किया तो वो उनसे अलग कैसे है? ये तर्क की जो है बेटी जो है उस पर तो आरोप नहीं है भाई, लेकिन उसने अपने पिता पर जो आरोप थे उनके खिलाफ कुछ बोला कभी क्या? उसके बारे में कोई टिप्पणी की क्या? कभी कहा क्या कि उसके पिता ने गलत किया? ऐसा कुछ नहीं कहा था। तो ajit pawar ने पहला दांव ये चला कि nawabmalik की बेटी को टिकट दिला दिया। दूसरा काम ये किया कि आखिरी मिनट पर 3 बजे नॉमिनेशन का समय ख़त्म होता है और कल नॉमिनेशन का आखिरी दिन था, दो बजकर पचपन मिनट पर सिंबल दे दिया nawabmalik को। nawabmalik ने चालाकी की कि 2 नॉमिनेशन फाइल किए, एक निर्दलीय के रूप में, एक एनसीपी के कैंडिडेट के रूप में। तब तक उनको जो है सिंबल नहीं मिला था, वो फॉर्म बी या कौन सा फॉर्म होता है वो नहीं मिला था। दो बज के पचपन मिनट पर मिल गया। अब bjp के पास रिएक्ट करने का कोई टाइम नहीं था, तो nawabmalik ajit pawar के की जो एनसीपी है उसके कैंडिडेट बन गए। bjp कुछ नहीं कर सकती। देवेंद्र फडणवीस ने हालांकि कहा है कि वो nawabmalik का चुनाव प्रचार नहीं करेगी, ऐसे लोगों का साथ नहीं देगी जो दाऊद इब्राहिम, टाइगर मेमन और छोटा शकील से जुड़े हुए हों। आप कहते रहिए, आपके गठबंधन के उम्मीदवार बन चुके हैं nawabmalik। जनता को इसके बारे में आप क्या सफाई देंगे? ajit pawar का इस गठबंधन में आना भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं, नेताओं और समर्थकों को कभी पसंद नहीं आया और उसकी नाराज़गी अभी तक है। उसकी नाराज़गी का खामियाजा भुगता भाजपा ने लोकसभा चुनाव में। इसके बावजूद ajit pawar को साथ बनाए रखा शिंदे को बैलेंस करने के लिए और मराठा वोटों के लालच में। इन दो के अलावा और कोई कारण नहीं है ajit pawar को लेने का। ajit pawar लाइबिलिटी ज़्यादा है, एसेट बहुत कम है। कोई एसेट है भी, ये भी जो है लोकसभा चुनाव ने साबित किया कि ऐसा है नहीं। उनको 4 सीटें मिली थी लोकसभा की लड़ने के लिए, सिर्फ एक जीत पाए। और अब बारामती से जो उनका घर है, जहां उनकी पूरी राजनीति शुरू हुई और अभी तक चल रही है, वहां से अपनी पत्नी को नहीं जिता पाए। जब अपनी पत्नी को खड़ा किया अपनी चचेरी बहन के खिलाफ, sharad pawar के और पूरे परिवार के मना करने के बावजूद, तब उनको याद नहीं आया कि परिवार तोड़ रहे हैं। अब sharad pawar का समय आया, उन्होंने पलटवार किया।
उन्होंने ajit pawar के खिलाफ, ajit pawar baramati से विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं, उनके खिलाफ ajit pawar के सगे भाई के बेटे यानी ajit pawar के भतीजे को उम्मीदवार बना दिया। उसके बाद ajit pawar ने अपनी मां को sharad pawar के पास भेजा कि वो ऐसा ना करे, भतीजे से कह दें कि वो विड्रॉ कर ले। sharad pawar ने मना कर दिया। बल्कि अभी दो दिन पहले उन्होंने एक जनसभा में मजाक उड़ाया ajit pawar का कि उस समय सुन नहीं रहा था, आज कैसे रो रहा है। यानी ajit pawar की बारामती से विधानसभा सीट खतरे में है, ये मानकर चलिए आप। अगर ajit pawar baramati से विधानसभा चुनाव जीत जाते हैं तो ये चमत्कार होगा, और अगर ajit pawar baramati से हार जाते हैं तो sharad pawar का एहसान bjp को मानना चाहिए। bjp के रास्ते का एक बहुत बड़ा कांटा निकाल देंगे sharad pawar. ajit pawar की पार्टी और वो खुद न केवल भारतीय जनता पार्टी, न केवल महायुति, बल्कि महाराष्ट्र की राजनीति पर एक बोझ है। राजनीति में ऐसी कोई अच्छी बात नहीं है जिसके लिए ajit pawar जाने जाते हों, और राजनीति में ऐसी कोई बुरी बात नहीं है जिसके लिए ajit pawar न जाने जाते हों। भ्रष्टाचार के आरोप से लेकर हर तरह का आरोप, कोऑपरेटिव घोटाला, कोऑपरेटिव बैंक घोटाला, सिंचाई घोटाला, ये सब आरोप मैं नहीं लगा रहा हूं, ये सब आरोप भारतीय जनता पार्टी के नेता लगा चुके हैं। उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है। तो वो जब साथ आ जाते हैं तो मुकदमा खत्म हो जाता है, वो चले जाते हैं तो मुकदमा शुरू हो जाता है। ये अजीब तरह का खेल bjp ने खेला और इसका नुकसान उठाया, इसके बावजूद खेला। आपका पॉलिटिकल कंपल्शन कुछ भी हो, लेकिन आप एक विचारधारा पर आधारित पार्टी हैं, आपका एक प्रिंसिपल स्टैंड तो होना चाहिए। अगर साथ हैं तो हैं, नहीं हैं तो नहीं है। तो या तो आप समर्थन में रहिए या विरोध में रहिए। एक दिन आप समर्थन करेंगे, दूसरे दिन आप विरोध करेंगे। तो आप लोगों को संदेश क्या देना चाहते हैं? तो ajit pawar की ये फ़ितरत है धोखा देना। जो अपने सगे चाचा का नहीं हुआ, जो अपनी चचेरी बहन का नहीं हुआ, वो भारतीय जनता पार्टी का हो जाएगा। ये भाजपा के लोगों को ये मुगालता कैसे हो गया? कैसे उनको ये विश्वास हो गया कि bjp के नेता कहेंगे और ajit pawar nawabmalik को छोड़ देंगे? और ठीक वही हुआ। nawabmalik को टिकट देना है एनसीपी से, ये ajit pawar पहले दिन से मानकर चल रहे थे, तय करके चल रहे थे। उनका इरादा था टिकट देने का, ध्यान भटकाने के लिए पहले बेटी को टिकट दिला दिया। तो जो एक व्यक्ति को, जिस व्यक्ति को टिकट देने से गुरेज कर रही थी bjp, मना कर रही थी, अब उसके परिवार के दो-दो लोग महायुति से उम्मीदवार बन गए। अब आप देखिए क्या स्थिति हो रही है।
कि बेटी भी चुनाव लड़ रही है और पिता भी चुनाव लड़ रहे हैं। अगर दोनों जीत गए तो दोनों जो है विधायक होंगे और उसी विधायक दल की बैठक में शामिल होंगे जिसमें भारतीय जनता पार्टी के विधायक होंगे, जिसमें एकनाथ शिंदे के विधायक होंगे। एकनाथ शिंदे ने जब से वो उद्धव ठाकरे से अलग हुए हैं, उन्होंने वैचारिक आधार पर या संगठन के आधार पर या व्यक्तिगत अहंकार के आधार पर बीजेपी के लिए कोई समस्या पैदा नहीं की है। एक तरफ ये आप देखिए गठबंधन के साथी हैं, दूसरी तरफ ajit pawar हैं, जो कदम दर कदम धोखा देते रहे। और एकनाथ शिंदे और ajit pawar की तुलना भी नहीं की जा सकती। एकनाथ शिंदे उद्धव ठाकरे से अलग क्यों हुए? जब उद्धव ठाकरे ने हिंदुत्व की विचारधारा छोड़ दी, जब उद्धव ठाकरे ने बाला साहब ठाकरे की राजनीतिक विरासत छोड़ दी, उनकी जो लिगेसी थी उसको छोड़ दिया, जिन बातों के लिए राजनीति में बाला साहब ठाकरे जाने जाते थे उसके ठीक विपरीत जो लोग थे उनके साथ जाकर खड़े हो गए उद्धव ठाकरे। फिर उस यहाँ तक ही मामला नहीं रहा, उस सरकार में शिवसेना के विधायकों के काम होना बंद हो गए। लेकिन उद्धव ठाकरे को कोई मतलब नहीं था, वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ गए थे, उसी से परम संतुष्ट थे। उनको लग रहा था उनको जीवन में जो कुछ हासिल करना था कर लिया, एक ही अब उनके पास जो है वो लक्ष्य बचा हुआ था, बेटे को सत्ता में बिठाना, अपना वारिस बनाना। तो एकनाथ शिंदे को समझ में आ गया था कि आपने विचारधारा छोड़ दी, संगठन की आपको चिंता नहीं है और अपनी राजनीतिक विरासत जो है पार्टी के किसी कार्यकर्ता की बजाय अपने बेटे को सौंपना चाहते हैं, जिसका राजनीति में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, जिसकी राजनीति में कोई हैसियत नहीं है। जो भी उसकी पहचान है वो सिर्फ इसलिए कि उद्धव ठाकरे का बेटा है और बाला साहब ठाकरे का पोता है, इसके अलावा उसकी कोई पहचान नहीं है अपनी। तो ऐसे में एकनाथ शिंदे का छोड़ना एक सैद्धांतिक फैसला था, एक राजनीतिक फैसला था, एक रणनीतिक फैसला था। ajit pawar ने क्यों छोड़ा sharad pawar को? sharad pawar से क्या तकलीफ थी? sharad pawar ने जितनी बार सरकार बनी, तीन बार कांग्रेस के साथ बनाई उन्होंने अपनी पार्टी बनाने के बाद, और एक बार जो है महाविकास अघाड़ी, जिसमें उद्धव ठाकरे, शुरू में तो पूरी शिवसेना ही थी, sharad pawar की एनसीपी और कांग्रेस शामिल थे, उसमें इन चारों सरकारों में ajit pawar को डिप्टी सीएम बनाया। वो चाहते किसी और को भी बना सकते थे और ajit pawar उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाते। इसके बावजूद, ये सब जानने के बावजूद ajit pawar ने लोकसभा चुनाव में sharad pawar की बेटी और अपनी चचेरी बहन के खिलाफ, जिससे राखी बंधवाते थे, उसी के खिलाफ अपनी पत्नी को चुनाव मैदान में उतार दिया।
कोई संकोच नहीं हुआ और पूरी ताकत लगाई हराने की, हरा नहीं पाए। तो मुझे एक फिल्म याद आ गई, आपने भी शायद देखी होगी, फिल्म का नाम था शक्ति। इस फिल्म में शायद पहली बार ऐसा हुआ था, मुझे याद नहीं कि उससे पहले कभी हुआ हो, जब दिलीप कुमार और अमिताभ बच्चन एक साथ आए हों। दोनों उस फिल्म में पिता पुत्र की भूमिका में थे। दिलीप कुमार जाहिर है पिता थे और अमिताभ बच्चन पुत्र थे। दोनों में बनती नहीं थी, दोनों के रास्ते अलग थे। दिलीप कुमार की जो भूमिका थी वो पुलिस अधिकारी की थी और अमिताभ बच्चन जो है वो असामाजिक तत्वों के साथ मिल गए थे। एक मौका आता है जब दोनों में संवाद हो रहा है, विवाद हो रहा है, तब दिलीप कुमार एक डायलॉग बोलते हैं, एक बाप कई बेटे पैदा कर सकता है लेकिन कई बेटे मिलकर एक बाप नहीं पैदा कर सकते। sharad pawar ने लोकसभा चुनाव में यही संदेश ajit pawar को दिया है कि sharad pawar जब तक सक्रिय हैं, एनसीपी की राजनीति में, महाराष्ट्र की राजनीति में जब तक सक्रिय हैं, तब तक ajit pawar उनसे बड़े नहीं हो सकते, उनका कद उनसे बड़ा नहीं हो सकता, उनका जनाधार, उनका समर्थन उनसे बड़ा नहीं हो सकता। ajit pawar अपनी राजनीतिक हैसियत भूल गए थे, जिसे sharad pawar ने याद दिलाया। तो ये ajit pawar का देखिए रुख, ये इससे समझने की कोशिश कीजिए कि भविष्य में वो क्या-क्या कर सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी की अगर अब भी आंख नहीं खुल रही है, हालांकि यह अब मौका नहीं है कि गठबंधन से उनको निकाल दिया जाए, लेकिन गठबंधन में उनको बनाए रखना कितनी बड़ी भूल थी भारतीय जनता पार्टी की। और मेरा मानना है कि अगर सरकार बनती है महायुति की और ajit pawar को फिर से डिप्टी सीएम बनाया जाता है, तो ये बीजेपी अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारेगी, क्योंकि ajit pawar किसी के सगे नहीं हैं, वो सिर्फ सत्ता के सगे हैं। पैसे की राजनीति करना उनको आता है, वही राजनीति सीखी है, वही जानते हैं, उसके अलावा कोई राजनीति नहीं जानते। और मुझे नहीं लगता कि नतीजे आने के बाद कोई भी परिस्थिति बने sharad pawar ajit pawar को वापस लेंगे। तो शरद तो ajit pawar के पास कोई दूसरा विकल्प भी नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के सामने बहुत से विकल्प होंगे ajit pawar के अलावा। तो ajit pawar की कलई खुल गई है। ये जो रंगा हुआ सियार था उसका भेद खुल गया है। हालांकि वो सबको दिखाई दे रहा था, सिर्फ भाजपा के नेताओं को नहीं दिख रहा था, महाराष्ट्र के लोगों को दिखाई दे रहा था और ख़ासतौर से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों को तो निश्चित रूप से दिखाई दे रहा था। तो ajit pawar ने वही किया जो उनका स्वभाव है। उन्होंने जो किया बहुत स्वाभाविक बात की है उन्होंने। उनकी ओर से अगर आप देखेंगे तो कोई अस्वाभाविक बात नहीं है।
भाई सांप का काम है डसना, ये उसकी प्रकृति है। ajit pawar की प्रकृति है धोखा देना। फिर कह रहा हूं, जो अपने सगे चाचा का नहीं हुआ, जिसने राजनीति में उंगली पकड़कर यहां तक पहुंचाया, वो भारतीय जनता पार्टी का क्यों होगा? तो अगर इस बात को इस घटना के बाद भी भाजपा के लोग समझ जाएं तो बड़ी बात है। जो परिस्थिति अभी दिख रही है, जिस तरह से हरियाणा के विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद राजनीति बदली है, राजनीति की हवा बदली है, लोगों का रुख बदला है, उसमें इस बात की संभावना बढ़ रही है। और जिस बड़े पैमाने पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोग काम कर रहे हैं, जिस तरह से जुटे हुए, हरियाणा में जुटे, अब महाराष्ट्र में जुटे हुए हैं, उसको देखकर लगता है कि महायुति के जीतने की, सरकार बनाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो भाजपा को तय करना पड़ेगा कि आगे का सफ़र ajit pawar के साथ करना है या ajit pawar के बिना करना है। क्या एक और धोखा खाने के लिए भाजपा तैयार है? ये प्रश्न अपने आप से भाजपा के नेताओं को पूछना चाहिए। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।